नमस्कार आप देख रहे हैं देवनगरी इंडिया नियूज सिरोई के पॉक्सो विशेस कोट के विशेस जज अनुप कुमार पाठक ने नावालिक से वीडियो कॉल के बाद गलत रूप से स्क्रिन शॉट लेकर शेर करने के आरोपी को पांस साल के कटोर कारवास की सुझा सुनाई है इसके साथ ही 50,000 रुपे आर्थिक जुर्माने से भी दंडित क्या है विशेस कोट के लोक अभियोजग प्रकास धवल के अनसार पालड़ी एम थाने में वर्स 2021 में एक परिवार की तरब से मामला दर्ज कराया गया रिपोर्ट में बताया कि नावले की बेटी से एक लड़के ने ओनलाइन चैटिंग के जरिये दोस्ती की और चैटिंग करते हुए उससे बात्चीत शुरू कर दी बात्चीत के दौरान उसे विश्वास में लेने के बाद वीडियो कॉल करने लगा यहां तक कि उसकी नहाते हुए की वीडियो कॉल के दौरान स्क्रीन शॉट ले लिए बाद में गलत बातों को लेकर लड़की को धमकी देने लगा इस पर लड़के ने उसकी फोटो गलत तरीके से शेयर करने शुरू कर बदनाम करने लगा परिजनों की रिपोर्ट पर पुलिस ने मामला दर्जकर आरोपी युबक को गिरफतार कर चार्जशीट पेस की पोर्ट के आधेस पर आरोपी को जेल बेज दिया इस मामले में दोनों पक्षों की बहस के दोरान लोग अभियोजन की तरब से साथ गबा और सत्रे दस्ताबेज पेश किये गए जबकि पुलिस ने जाच में फोटो वाइरल होने की पूरी रिपोर्ट के साथ ही आरोपी की आईडी बगेरा सभी सबूत यहां तक की जिस मोबाइल से वीडियो वाइरल किये गए उस मोबाइल को भी पुलिस ने जफ्ट कर कोट में पेश किया इस मामले में दोनों पक्षों की बहस सुनने के बाद लोक अभियोजग प्रकाश धबल के पेश किये गए तथ्यों से सहमत होकर विशेस कोट के जजने फैसला सुनाते हुए मामले के आरोपी मोनु कुमार उम्र 25 वर्स पुत्र लालचंद निवासी बैराज डोटा भीम ज पेडिता को पहले अपने प्रभाव में लेकर उसकी नगन अवस्था में पोटो भेजना और आंत्रेक अंगों को दिखाते हुए बादचीत करने और इस दोरान वीडियो कॉल के स्क्रेंशोट लेने और बाद में उन्हें शेयर किया है इससे नाकिवल नावाले के पेडित को मानसिक रूप से संताब को आगात पहुँचा है जिसे शायद वह कभी नहीं भूल पाएगी देवनगरी इंडिया निउस से जुड़ने के लिए धन्यवाद